हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को फ्रॉक cutting stitching करना बताएंगे पूरा स्टेप बाय स्टेप। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मैंने इस तरीके से इस फ्रॉक को cutting stitching करूँगी, आज आप सबके साथ शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पर देखिए इस स्क्रीन में जो भी मेजरमेंट दिया हुआ है उसी मेजरमेंट के हिसाब से आज मैं आप लोगों को फ्रॉक कटिंग करना बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं किस तरीके से कटिंग करना है, पूरा स्टेप बाय स्टेप सीख लेती है। Fabric को मैंने यहाँ पर उल्टा साइड की तरफ से फोल्डिंग कर लिया है। उसके बाद देखिए जो ऊपर वाला पार्ट के लिए हम मेजरमेंट लूँगी, इसके लिए देखिए ये तैयार होगा 15.5 इंच और यहाँ पर मैंने एक्स्ट्रा 1 इंच लिया है, तो टोटल 16.5 इंच का यहाँ से लूँगी। उसके बाद लूँगी shoulder. Shoulder देखिए जैसे कि यहाँ पर बैक साइड की तरफ से हाई नेक जैसा है, तो यहाँ पर अपने shoulder का मेजरमेंट लेना है। लेने के बाद जो भी आता है इसको हाफ कर लेना है। तो यहाँ पर 15 इंच तक आता है, मैं यहाँ से 7.5 इंच तक shoulder का मेजरमेंट लूँगी। फिर यहाँ से पौने एक इंच तक डाउन करूँगी और यहाँ से नेक लाइन लूँगी 3 इंच तक, फिर यहाँ से मिला दूँगी। उसके बाद यहाँ से बैक साइड के लिए नेक डीप लेना है, ये मैं 2.5 इंच तक रखूँगी। उसके बाद लेना है armhole. Armhole यहाँ से मैं 6 इंच तक इसका armhole रखूँगी और यहाँ से बराबर 7.5 इंच मिलाऊंगी। उसके बाद लूँगी चेस्ट। जैसे कि ये ब्लाउज 38 साइज है, तो मैं यहाँ पर 38 को 4 से डिवाइड करूँगी। 38 को 4 से डिवाइड करने से 9.5 इंच और एक्स्ट्रा Fabric 2 इंच तक रखूँगी। और कमर लूँगी ये 34 इंच, यहाँ पर कमर 34 इंच रखूँगी और एक्स्ट्रा 2 इंच रखूँगी। फिर यहाँ से मिला दूँगी। उसके बाद यहाँ पर armhole का शेप मिलाऊंगी, 1 इंच का शेप लगाऊंगी यहाँ पर। फिर यहाँ से बैक साइड की तरफ से टैक्स लगाऊंगी, ये मैं 5 इंच का टैक्स लगाऊंगी। तो चलिए इसको काट कर लूँगी।
बैक पार्ट कटिंग करने के बाद यहाँ से फ्रंट साइड काट करूँगी। तो फ्रंट साइड काट करने के लिए फिर से Fabric को टू फोल्डिंग कर कर पिसा कर ले लूँगी। इस तरीके से देखिए। तो यहाँ पर भी देखिए सेम तरीके से मेजरमेंट होगा। जिस तरीके से बैक पार्ट काट किया है, यहाँ भी देखिए 16.5 इंच का लंबाई रखूँगी फ्रंट साइड की तरफ से। यहाँ से इस तरीके से सीधा मिला दूंगी। सीधा मिलाने के बाद इस यहाँ से काट लगा लूँगी मिलाकर। उसके बाद लंबाई लूँगी। लंबाई यहाँ से भी 16.5 इंच तक लंबाई रखूँगी। फिर यहाँ से देखिए थ्री इंच का नेक लाइन रखूँगी। उसके बाद लूँगी shoulder. Shoulder यहाँ से मैं टोटल नाइन इंच तक रखूँगी, क्योंकि यहाँ पर देखिए फ्रंट साइड की तरफ से फोल्डिंग करके सिलाई करना होता है नेक के साइड की तरफ से। और यहाँ से भी पौना एक इंच तक डाउन करने के बाद सिक्स इंच का armhole रखूँगी। तो यहाँ से इस तरीके से बराबर मिलाऊंगी। मिलाने के बाद देखिए अब यहाँ से चेस्ट लेने के लिए जो मैंने एक्स्ट्रा टू इंच तक लिया है, इसको यहाँ पर इस तरीके से फोल्डिंग करेंगे। तो फोल्डिंग करने के बाद अभी यहाँ से चेस्ट के लिए मेजरमेंट लूँगी, थर्टी एट साइज के हिसाब से रखूँगी। तो यहाँ से भी बैक साइड में जितना तक एक्स्ट्रा Fabric लिया है यहाँ भी उतना तक ही रखूँगी। कमर भी सेम रखूँगी। तो यहाँ से नेक काट करूँगी। तो इस तरीके से सेवन इंच तक मिलाऊंगी। मिलाने के बाद यहाँ पर पूरा यहाँ से कटिंग होगा। चाहे तो बाद में इसको और भी बढ़ाकर ले लूँगी। तो पहले यहाँ से इस तरीके से काट होगा।
फिर से यहाँ पर देखिए नेक को मैं यहाँ से थोड़ा सा काट लगा लूँगी इस तरीके से। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से इसका फ्रंट साइड होगा और यहाँ से इस तरीके से फोल्डिंग होगा। ये देखिए इस तरीके से रहेगा फ्रंट साइड। फ्रंट पार्ट यहाँ पर देखिए कटिंग पूरा पूरी कंप्लीट है। तो अभी देखिए नीचे का पार्ट में यहाँ पर थ्री स्टेप काट होगा। तो फर्स्ट पार्ट में कितना तक रखना है, फर्स्ट पार्ट में मैं यहाँ पर टू पार्ट रखूँगी और इसका लंबाई होगा ट्वेल्व इंच। क्योंकि जैसे कि यहाँ पर इस फ्रॉक का लंबाई टोटल लेंथ 55 इंच है तो ऊपर का पार्ट में 16 इंच गया है। तो यहाँ पर देखिए टू पार्ट में 12 इंच कर कर होगा। फर्स्ट स्टेप सेकंड स्टेप में 12 12 कर कर काट करूँगी और लास्ट स्टेप में यहाँ पर 15 इंच लाकर काट करूँगी। तो फर्स्ट स्टेप को इस तरीके से हर जगह से 12 इंच का मेजरमेंट लेकर यहाँ पर काट कर लूँगी। तो अभी देखिए यहाँ से सेकंड स्टेप काट करूँगी और यहाँ से भी देखिए लंबाई ट्वेल्व इंच रखकर काट करूँगी।
सेकेंड स्टेप यहाँ पर देखिए टोटल यहाँ पर फोर फोल्डिंग है। और यहाँ से लास्ट स्टेप काट करूँगी। इसको मैं टोटल फिफ्टीन इंच का लंबाई रखूँगी। इसको मैंने एट फोल्डिंग में फोल्ड किया है और अब यहाँ से काट लगा लूँगी। यहाँ पर देखिए कटिंग यहाँ पर कंप्लीट है और ये है लास्ट स्टेप। इसको मैंने यहाँ पर टोटल देखिए इतना तक फोल्डिंग में काट किया है और टोटल यहाँ पर एट फोल्डिंग मिला है। फिर कटिंग करूँगी स्लीव। स्लीव को देखिए दोनों स्लीव को एक ही साथ में काट कर लूँगी। तो यहाँ से मैं टोटल स्लीव काट करने के लिए Fabric को इस तरीके से फोल्डिंग कर लूँगी। देखिए Sleeve यहाँ पर पॉप स्लीव जैसा ही होगा। राउंड साइड की तरफ से यहाँ पर एलास्टिक लगाऊंगी और shoulder के साइड की तरफ से थोड़ा छोटा छोटा कर कर प्लेट डाल दूंगी।
यहाँ से देखिए जितना तक मिला है पूरा ही रखूँगी। स्लीव को थोड़ा फुला हुआ स्लीव चाहिए और यहाँ से रखूँगी एट इंच तक, नहीं तो एट पॉइंट फाइव इंच तक रखूँगी। और यहाँ से इतना तक स्लीव का मेजरमेंट होगा। और पॉप के लिए यहाँ पर इतना तक रखूँगी, जैसे कि फाइव इंच तक यहाँ पर पॉप के लिए रखूँगी। इस तरीके से मिला दूँगी। तो यहाँ पर देखिए जैसा है वैसा ही रखूँगी। तो चलिए काट कर लूँगी, ये पूरा ही रखूँगी। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से यहाँ पर ये इलास्टिक होगा और ये देखिए इस तरीके से स्लिप होगा। और ये देखिए फर्स्ट स्टेप, सेकंड स्टेप और ये फ्रंट साइड इस तरीके से रहेगा। तो यहाँ पर देखिए कटिंग पूरा पूरी कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए अब इसको सिलाई कर लूँगी। सिलाई किस तरीके से करना है पूरा स्टेप बाय स्टेप सीख लेती है। तो इस फ्रॉक को कटिंग करना बहुत ही इजी है, तो आप लोग देख ही सकते हैं यहाँ पर मैंने किस तरीके से काट किया है। तो चलिए अभी सिलाई भी पूरा स्टेप बाय स्टेप सीख लेती है।
तो पहले यहाँ पर मैंने फ्रंट पार्ट ले लिया है। फ्रंट पार्ट को यहाँ पर देखिए, ये देखिए जिस साइड में नेक का साइड काट किया है इसको यहाँ पर किनारे से फोल्डिंग करके सिलाई करूँगी। और यहाँ से देखिए, ये देखिए इस तरीके से रहेगा। तो इसको देखिए कैसे सिलाई करना है, यहाँ से इस तरीके से फोल्डिंग करके सिलाई करूँगी, दोनों पार्ट को इस तरीके से सिलाई लगाऊँगी। तो यहाँ पर इस तरीके से फ्रंट साइड होगा। इस साइड की तरफ से भी रख सकती हो और चाह तो इसको उस साइड की तरफ से भी रख सकती हो। ये देखिए पहले यहाँ से इस तरीके से बराबर कर लूँगी। करने के बाद यहाँ पर टाक्स के लिए मैंने निशाना लगा दिया और यहाँ से टाक्स सिलाई करूँगी। हाफ इंच लेकर यहाँ पर 5.5 इंच तक उठाकर सिलाई करूँगी।
ये देखिए इस साइड की तरफ से रखूँगी, चाहो तो आप उस साइड की तरफ से भी रख सकते हो, आप जिस तरीके से अच्छा लगता है उसी साइड की तरफ से रखना है। और यहाँ से सिलाई लगा लूँगी। तो कमर यहाँ पर आपका कमर का जितना तक है उसी के हिसाब से रख कर यहाँ पर सिलाई करना होता है। जैसे कि यहाँ पर कमर 34 साइज़ का है, मैं यहाँ पर 34 साइज़ के हिसाब से रख कर यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ। तो चलिए फर्स्ट स्टेप शुरू करें सिलाई। तो यहाँ पर देखिए पहले इस तरीके से मैंने सुई धागा ले लिया है। सुई धागा से किनारे से इस तरीके से छोटा छोटा सिलाई लगाऊंगी। ये सिलाई बिल्कुल सीधा सिलाई है। इस तरीके से सिलाई करने से क्या होता है, इसमें प्लेट छोटा छोटा अच्छे से आता है। तो अभी देखिए यहाँ से ये मैंने फ्रंट साइड ले लिया है इस तरीके से। यहाँ पर 2.5 इंच तक इस तरीके से बिना प्लेट डाले सिलाई होगा। 2.5 इंच के बाद यहाँ पर इस तरीके से छोटा छोटा प्लेट दिया जाएगा।
फर्स्ट स्टेप सिलाई कंप्लीट है, अभी सेकंड स्टेप सिलाई करूँगी। सेकंड स्टेप में भी सेम तरीके से सिलाई होगा और यहाँ से यहाँ पर देखिए 2.5 इंच तक नहीं रखूँगी, यहाँ पर 1 इंच तक सिलाई नहीं, मतलब प्लेट नहीं डालूँगी। उसके बाद यहाँ पर छोटा छोटा प्लेट डालूँगी। सेकेंड स्टेप के बाद थर्ड स्टेप सिलाई होगा यहाँ से भी। यहाँ पर देखिए पूरा सिलाई यहाँ पर इस तरीके से कर लिया है, दोनों पार्ट को इस तरीके से सिलाई किया है। तो चलिए बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट को जॉइन कर लूँगी।
बैक साइड की तरफ से मैंने यहाँ पर नेक पट्टी सिलाई कर लिया। shoulder जॉइन करने के बाद अभी यहाँ पर देखिए Sleeve सिलाई होगा। Sleeve को पहले मैंने मिडाल बराबर इस तरीके से मिलाऊंगी और यहाँ से थोड़ा प्लेट डाल दूंगी। मैंने यहाँ पर टू इंच तक प्लेट डालकर सिलाई किया है। दोनों साइड की तरफ से इस तरीके से टू इंच तक ही प्लेट डालकर सिलाई करूँगी और इस साइड को देखिए किनारे से मिलाकर सिलाई करूँगी। उसके बाद जहाँ पर टू इंच तक आएगा वहाँ से ही प्लेट डालना स्टार्ट करूँगी। फिर देखिए Sleeve का मोहरी को इस तरीके से पुलिंग करके सिलाई करूँगी।
तो जितना तक इलास्टिक चाहिए लूजिंग के साथ मैंने यहाँ पर ले लूँगी, आप अपने हिसाब से ही लेना है। और यहाँ पर 1 इंच तक यहाँ पर इस तरीके से गैप रखूँगी और यहाँ से सिलाई लगाऊंगी। इलास्टिक को सिलाई के टाइम में खींचना है यहाँ से इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से खींचकर सिलाई करना होता है। ये देखिए इस तरीके से मैंने साइड से इलास्टिक लगा लिया है मोहरी के साइड की तरफ से। तो चलिए अभी सिलाई करने के बाद यहाँ पर 38 साइज के हिसाब से यहाँ पर फिटिंग्स होगा।
यहाँ पर देखिए दोनों साइड की तरफ से सिलाई पूरा पूरी कंप्लीट है। तो मोहरी के साइड की तरफ से भी मैंने सिलाई कर लिया है। और ये देखिए इस तरीके से इस फ्रॉक को मैंने सिलाई किया है। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचने के लिए। तो इस फ्रॉक को सिलाई करना बहुत ही ईजी है, आप लोग भी एक बार ट्राई करके देखिए। Thank you.